नमस्कार, आप सभी का न्यूज पीआर पर स्वागत है। मैं हूँ रिया। यूपी में पेपर लीक का मामला आया जिस पर मुख्यमंत्री ने खुद संज्ञान लिया। उसके बाद बिहार की बात करते हैं तो बिहार में तमाम परीक्षाओं में पेपर लीक होने के बावजूद भी कोई संज्ञान नहीं लिया जाता, जिस पर छात्र नेता बोलते नजर आए। उन्होंने इस मुद्दे को उठाया है और कहा है कि किस प्रकार से बिहार सरकार उन लोगों को संरक्षण देती है जो पेपर लीक के मामले में संलिप्त होते हैं। हमारे पास दिलीप ने वो वीडियो भेजा है, आप उस वीडियो के माध्यम से देखिए कि वो आपसे क्या कुछ कह रहे हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं दिलीप कुमार। दोस्तों, कल यूपी में टीईटी की परीक्षा थी, लेकिन परीक्षा से कुछ समय पूर्व ही उत्तर व्हाट्सएप ग्रुप में वायरल हो गया। इसकी सूचना मिलते ही परीक्षा रद्द कर दी गई और वहां के मुख्यमंत्री जी ने खुद ये घोषणा किया कि शिक्षा माफियाओं पर सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी, उनकी संपत्ति को जब्त किया जाएगा और अभी तक उनतीस लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। तो ये एक अच्छी बात है कि किसी राज्य के मुख्यमंत्री अगर शिक्षा माफियाओं पे कानूनी कार्रवाई करने की बात करते हैं तो ये छात्रों के लिए तो अच्छी बात है। ये अलग बात है कि हो सकता है कि वहाँ चुनावी समय है, चुनाव होने वाला है, तो इस डर से भी, चुनाव के वजह से भी छात्र युवाओं का वोट लेने के लिए भी मुख्यमंत्री जी ने ऐसा किया हो। अगर वोट लेने के लिए ही अगर कोई मुख्यमंत्री अच्छा काम कर दे तो ये अच्छी बात है, ऐसा तो होना भी चाहिए कि अगर वोट के डर से ही, चुनाव हारने के डर से ही और वोट लेने के लिए ही अगर छात्रों के हित में कुछ आ, फैसला हो जाए, छात्रों के हित में कुछ काम हो जाए तो ये तो अच्छी बात है। अगर वोट के डर से ही शिक्षा माफियाओं पे कानूनी कार्रवाई कर दी जाए तो ये अच्छी बात है, ऐसा होना भी चाहिए। लेकिन जब बिहार की बात हम करते हैं तो बिहार में कितना सबूत दे दिए हम लोग, फिर भी यहाँ के मुख्यमंत्री जी कोई कार्रवाई करना तो दूर की बात, कुछ बोले तक नहीं, चुप्पी साध लिए, धृतराष्ट्र बन गए। सत्रह सौ सत्रह दरोगा बहाली में पेपर लीक हुआ, चौबीस सौ छियालीस दरोगा बहाली में भी पेपर लीक हुआ, बीपीएससी पैंसठवीं पीटी में पेपर लीक हुआ, सिपाही भर्ती पीटी परीक्षा चौदह और इक्कीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को हुई, उसका भी पेपर लीक था। जो जनवरी 2020 में पीटी परीक्षा हुई थी सिपाही भर्ती का, उसका भी पेपर लीक था। लेकिन आज तक कोई कार्रवाई मुख्यमंत्री जी ने शिक्षा माफियाओं पे नहीं किया। और चौबीस सौ छियालीस दरोगा बहाली में जब पेपर लीक हुआ था तो हम लोग उसका सबूत भी दिए, मोबाइल तक दिए, मोबाइल नंबर भी दिए, मुख्यमंत्री सचिवालय जाके हम लोगों ने सबूत दिया, बीपीएसएससी ऑफिस जाके हम लोगों ने सबूत दिया, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई, कोई जांच नहीं किया गया। और हम लोग सड़क पे उतर के कई बार आंदोलन भी किए कि पेपर लीक की सीबीआई जांच हो और कानूनी कार्रवाई की जाए शिक्षा माफियाओं पे, लेकिन हम लोगों पे ही लाठियां बरसाई गई और हम लोग को जेल तक भेज दिया गया। जब मामला विधानसभा में, विधान परिषद में उठा, कार्यस्थगन प्रस्ताव तक लाया गया, लेकिन कार्यस्थगन प्रस्ताव को स्वीकार वहां नहीं किया गया, क्योंकि सरकार के लोग ही वहां अध्यक्ष और सभापति हैं, तो स्वीकार कैसे करेंगे। जब हम लोग बीपीएसएससी के चेयरमैन सुनीत कुमार को हटाने की मांग कर रहे थे तो नीतीश कुमार जी ने क्या किया, मार्च 2020 में ही इनका कार्यकाल तीन साल के लिए और बढ़ा दिया, जबकि इनका कार्यकाल समाप्त हो रहा था। और इन पे आरोप हम लोग लगा रहे थे, सबूत भी दे रहे थे कि पेपर लीक हुआ है, उसकी सीबीआई जांच हो और इसमें बीपीएसएससी भी संलिप्त है, बीपीएसएससी के चेयरमैन सुनीत कुमार की भी भूमिका है। लेकिन क्या किया गया कि उनका कार्यकाल और तीन साल के लिए बढ़ा दिया गया। तो ऐसा क्यों हो रहा है? जब हम लोग सबूत दे रहे हैं उसके बाद ही मुख्यमंत्री जी कोई कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे हैं? सिपाही भर्ती पीटी परीक्षा चौदह और इक्कीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को जो हुई थी उसका आंसर परीक्षा से पहले ही वायरल था और हमने मुख्यमंत्री जी को भी ईमेल कर दिया था। इसके बावजूद भी मुख्यमंत्री जी ने कोई कार्रवाई नहीं किया, ना ही एक शब्द बोले। तो ऐसा क्यों हो रहा है? आप खुद सोचिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। यूपी में कार्रवाई की बात मुख्यमंत्री जी करते हैं और बिहार में जब हम लोग सबूत देते हैं तो कोई कार्रवाई नहीं, जबकि यहाँ के मुख्यमंत्री जी बोलते हैं कि जीरो भ्रष्टाचार पे हमारा जीरो टॉलरेंस है, न्याय के साथ हम विकास करते हैं, सुशासन की सरकार है। तो ये ये सब सिर्फ कहने के लिए है, मीडियाबाजी के लिए है और बिहार की जनता को गुमराह करने के लिए है। जब हकी लेकिन हकीकत क्या है कि जब हम लोग सबूत देते हैं भ्रष्टाचार का, हम लोग सबूत देते हैं पेपर लीक का, तो कोई कार्रवाई नहीं होती है। हम लोग सबूत देते हैं कि 25 लाख रुपया लेके बीपीएससी में इंटरव्यू में नंबर दिया जाता है, पचपन साठ लाख रुपया लेके बीपीएससी का सीट बेचा जाता है, हम लोग सबूत दे रहे हैं, उसके बावजूद भी कोई कार्रवाई नहीं होती है। और दरोगा बहाली में खुलेआम 25 लाख रुपया लेके सीट बेचा जाता है, पेपर लीक हुआ, धांधली हुई, लेकिन आज तक कोई कार्रवाई नहीं की जाती है। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि नीतीश जी के करीबी दो चार नेता है, वो लोग इस पेपर लीक में, धांधली में संलिप्त है, वो लोग पैसा लेके सीट बेच रहे हैं, नौकरी बेच रहे हैं। और यही वजह है कि नीतीश जी भी कोई कार्रवाई नहीं करते हैं। अगर एक बार सीबीआई जांच हो जाए तो वो सारे शिक्षा माफिया पकड़े जाएंगे जो पेपर लीक करवाते हैं, हर प्रतियोगी परीक्षा में सेटिंग वेटिंग करते हैं और पैसा लेके सीट बेचते हैं। लेकिन ऐसा क्यों नहीं हो रहा है? जांच क्यों नहीं हो रही है? कोई कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है शिक्षा माफियाओं पे? क्योंकि यहाँ नीतीश जी की जो नीतीश जी के जो करीबी दो चार नेता हैं वही लोग इसमें इन्वॉल्व है और उन लोगों का संरक्षण प्राप्त है बिहार के शिक्षा माफियाओं पर। तो बिहार के शिक्षा माफियाओं को संरक्षण प्राप्त है, इस वजह से इस वजह से शिक्षा माफियाओं पे कोई कार्रवाई नहीं होती है, कोई जांच नहीं होती है और जहां सबूत भी मिल जाता है वहां भी कोई कार्रवाई नहीं होती है। तो ऐसा आखिर कब तक चलेगा? ये आप बिहार के समस्त छात्र छात्राओं को सोचना पड़ेगा कि क्या आप इसको देखते रहेंगे और सीट बिकते रहेगा पैसा लेके और पेपर लीक होते रहेगा। पेपर लीक करके करोड़ों रुपया की उगाही की जाती है शिक्षा माफियाओं द्वारा और इसमें नीतीश जी के करीबी चार पांच नेता इन्वॉल्व है, बड़े बड़े अधिकारी इन्वॉल्व है और जानबूझ के पेपर लीक कराया जाता है ताकि पैसे की उगाही हो सके। आखिर ऐसा कब तक चलेगा, ये आपको भी सोचना पड़ेगा अब। और जब तक आप एकजुट नहीं होइएगा तब तक इस तरह से ये चलते रहेगा।
आप खुद सोचिए कि बीपीएससी के अलग लड़ रहे हैं, दरोगा बहाली वाले अलग, सिपाही भर्ती वाले अलग, बीएसएससी वाले अलग। तो सरकार को भी पता है और आयोग को भी, भर्ती आयोग को भी पता है कि ये लोग बटे हुए हैं जाति में, धर्म में, पार्टी पॉलिटिक्स में या फिर प्रतियोगी परीक्षा के आधार पर बटे हुए हैं। तो इसीलिए ये लोग मनमानी और गुंडागर्दी कर रहे हैं। जिस दिन हम लोग एक हो गए, चाहे वो दरोगा अभ्यर्थी हो, सिपाही अभ्यर्थी हो, बीपीएससी के हो, बीएसएससी के, सभी लोग एकजुट होकर जिस दिन आवाज़ उठाइएगा तो किसी भी आयोग की इतना हिम्मत नहीं होगा, किसी भी सरकार की इतनी हिम्मत नहीं होगी कि वो मनमानी करे और गुंडागर्दी करे। आप खुद सोचिए कि दरोगा बहाली में साढ़े छः लाख स्टूडेंट्स हैं, लेकिन कितने लोग सड़क पे आते हैं? जब पेपर लीक के खिलाफ आंदोलन होता है, पारदर्शिता की मांग को लेकर आंदोलन होता है, तो कितने लोग सड़क पे उतरते हैं? बीएसएससी प्रथम इंटर स्तरीय बहाली साढ़े सात साल से लटकी हुई है, तिरपन हजार स्टूडेंट्स अभी इसमें हैं, लेकिन जब आंदोलन होता है तो कितने लोग आते हैं? सिपाही भर्ती में बारह लाख स्टूडेंट्स हैं, लेकिन कितने लोग इसके लिए आवाज़ उठा रहे हैं कि रिजल्ट जल्द प्रकाशित हो और पे, पेपर लीक हुआ तो उसके खिलाफ कितने लोगों ने आवाज़ उठाई? तो कहीं ना कहीं कमजोरी हम लोगों में है और इसी कमजोरी का फायदा सरकार और भर्ती आयोग उठा रही है। तो जब तक हम लोग एकजुट होकर आवाज़ नहीं उठाएंगे तो इसी तरह सीटों की बिक्री होगी और प्रतिभा का हनन होगा, प्रतिभा के साथ खिलवाड़ किया जाएगा, आपके मेरिट के साथ खिलवाड़ किया जाएगा। आपके पास किसी भी परीक्षा का पेपर आता हो, क्वेश्चन आता हो या आंसर आता हो परीक्षा से पहले, तो आप बिना डरे हुए हमें भेजिए, आपका नाम कहीं भी नहीं लिया जाएगा, आपका नाम हम छुपा के रखेंगे, गुप्त रहेगा, चाहे कुछ भी हो जाए आपका नाम कहीं नहीं आएगा। हम अपनी जिम्मेवारी पे उस चीज़ को मीडिया के सामने रखेंगे, सरकार के सामने रखेंगे और उसे सार्वजनिक कर देंगे और सरकार को मजबूर कर देंगे कि शिक्षा माफियाओं पे कानूनी कार्रवाई करनी पड़ेगी अब, क्योंकि अब पहले वाली स्थिति नहीं रही। पहले अलग बात थी, लेकिन अब हम लोग बहुत एकजुट पहले से हो चुके हैं, तो अब सरकार को कानूनी कार्रवाई करनी पड़ेगी। हमारा मोबाइल नंबर है seven two eight two zero zero five six five six, इस पर आप हमें व्हाट्सअप या कॉल करके बताइएगा, जो भी जिस भी परीक्षा का आंसर या क्वेश्चन आपके पास आए तुरंत हमें बताइएगा इसके बारे में। और एकजुट रहिए, एकजुट होइए, अन्यथा ये धांधली लगातार होती रहेगी और सीटों की बिक्री होती जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि पैसा पे सीटों की बिक्री ना हो, पेपर लीक ना हो, धांधली ना हो और पारदर्शिता लाई जाए सभी परीक्षाओं में, तो आप लोग को एकजुट होना पड़ेगा और एकजुट होकर आवाज़ उठाना पड़ेगा। तो सबसे पहले एकजुट होइए। धन्यवाद, जय हिंद।
तो आपने सुना कि दिलीप ने क्या कुछ कहा है। तो पेपर लीक के मामले में उन्होंने कहा कि साफ तौर से देखा जा सकता है कि यूपी में शायद इलेक्शन है, इसकी वजह से भी यह किया गया हो। लेकिन अगर हम बिहार से भी कंपैरिजन करते हैं तो बिहार में पेपर लीक का मामला नया नहीं है। 2020 में विधानसभा चुनाव हुआ, उसमें भी तमाम मुद्दों पर बातचीत की गई, लेकिन फिर भी नीतीश कुमार की तरफ से, हमारे मुख्यमंत्री की तरफ से कोई वैसा स्टेप नहीं लिया गया जैसा लेना चाहिए था। उल्टा जो लोग इसमें संलिप्त थे उनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और भी खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद।